नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज एक अलग तरह का अचार बनाएँगे, काले चने का अचार बनाना है हमें। तो उसके लिए हमें अचार के लिए आम चाहिए। तो ये दो कच्चे आम है, उसे हमें छील लेना है। छीलने के बाद ये मोटे वाले कद्दूकस है, उससे हमें कद्दूकस कर लेना है, यानी ग्रेट कर लेना है हमें, क्योंकि इसी में हमारा जो चना है वो पकेगा। तो ये है पाव कप सरसों का तेल, एक चम्मच है हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च टेस्ट के अनुसार नमक, और ये कद्दूकस किया हुआ आम तो है ही, साथ में ये हमारे kala chana है, इसे हमने तुरंत पानी में धो के सुखा लिया है धूप में। ये बिल्कुल इसमें पानी नहीं है कुछ भी। और ये है मसाले, जो अचार में बेसिक मसाले पड़ते हैं बस वही है। मेथी, जीरा, अजवाइन और सौंफ है एक एक चम्मच, दो चम्मच राई है, छः सूखी लाल मिर्च है और आधा छोटा चम्मच कलौंजी है। सबों को हमें रोस्ट कर लेना है धीमी आंच में दो मिनट तक, ताकि हमारा जो मसाला है ड्राई रोस्ट हो जाए और इसकी जो मॉइस्चर है वो भी निकल जाए और हमारा अचार का जो सेल्फ लाइफ है वो भी बढ़ जाता है। अचार में एक अच्छा सोंधापन टेस्ट लेके आता है। तो किसी भी मसाले को थोड़ा सा ऐसे रोस्ट कर लेने से ना इसमें स्वाद बढ़ जाता है। और ठंडा करने के बाद इसे हमें मिक्सी ग्राइंड में ग्राइंड कर लेना है। तो ये मिक्सिंग बोल में हम ले लेंगे कद्दूकस किया हुआ आम और इसी में हमें लेना है kala chana, जो कि बिल्कुल ड्राई है। तो ये हम लेंगे चार बड़े चम्मच लेना है हमें इसे। दो आम है तो उसके हिसाब से चार बड़े चम्मच, क्योंकि इसी आम के रस में ये और तेल मसाले के साथ ये हमारा जो चना है ना वो फूलेगा। टेस्ट के अनुसार एक से डेढ़ बड़ा चम्मच हम नमक ले लेंगे, हल्दी ले लेंगे हम, कश्मीरी लाल मिर्च है, इससे तीखापन नहीं होगा, ये हमारे अचार में कलर लाएगा रेड। और जो ये पिसा हुआ हमारा अचार का मसाला है इसे भी हमें ले लेना है, तो इसमें हाफ ले लेंगे हम, तो चार बड़ा चम्मच मसाला ले लेंगे। और ये जो सरसों का तेल है इसे भी हमें डाल लेना है और सभी चीज़ों को अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है।
तो कुछ लोग चना को फुला के तब धूप में डाल करके बनाते हैं तो उसकी सेल्फ लाइफ लाइफ कम होती है। तो इससे बिल्कुल ड्राई जो होता है ना, वो चना से ना लंबा समय तक हमारा अचार चलता है। तो आप ऐसे डालिएगा तो ये बहुत ही एक अलग तरह का अचार है, बहुत टेस्टी बन होता है। तो सभी मसालों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे हम एक दिन के लिए धूप दिखा देंगे। तो इस तरह से ये हमारा जो है अचार तो कंप्लीट नहीं हुआ है, पर इसे अभी दो से तीन दिन तक धूप दिखाया जाएगा। और इसके बाद हमारा जब तक चना फूलेगा नहीं, तब तक ये खाने लायक नहीं होगा। तो ये चौबीस घंटे के बाद देखिए, इसका रंग रूप सारा तेल जो है और जो भी इसका आम का पानी था सब सोख कर लिया है। और ये जो चना है ना, वो भी लगभग फिफ्टी परसेंट फूल चुका है। तो इसको अच्छी तरह से फूलने के लिए कम से कम आठ से दस दिन लगेगा। आठ दस दिन के बाद ये अचार बिल्कुल अच्छी तरह से खाने लायक हो जाएगा। और इस तरह का अचार बहुत ही अलग ढंग का होता है और बनाना चाहिए। थोड़ा बनाइए, खाइए, खिलाइए, तारीफ़ पाइए। तो ये काले चने का जो अचार है ना, बहुत ही एक अलग यूनिक टाइप का है। तो इसको और आज पास से दिखा रही हूँ। तो ये देखिए, ये कितना अच्छा इसमें अगर कम पड़े तो आप और तेल डाल सकते हैं, क्योंकि ये तेल भी सोख करता है और इस एक एक दाने में ना खटास भी आ जाएगा और बिल्कुल अलग टेस्टी लगेगा। तो इस तरह से काले चने का जो अचार है वो तैयार हो गया है और तीन चार दिनों के बाद और अच्छी से तरह से तैयार हो जाएगा। फिर इसे आप किसी भी एयर टाइट जार में या डब्बे में डाल सकते हैं। मैं ये जार में डाल रही हूँ, थोड़ा बनाई हूँ इसलिए। तो इस तरह से आप इसमें भर सकते हैं, रख सकते हैं। और अचार तो वैसे भी कंप्लीट होने में एक हफ़्ता लग ही जाता है तो एक हफ़्ता के बाद ये खाने के योग्य हो जाएगा। और टेस्टी सा अचार ये आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो इसकी लाइक करें इसको और चैनल को सब्सक्राइब करें।